और एक बार आप लोग कंफर्म कर देंगे वॉइस आ रही है, एक बार आप लोग कंफर्म कर देंगे। और हो सके एक बार क्लास को शेयर कर दें, अपने दोस्तों को, साथियों को क्लास को शेयर कर दें, इन्फॉर्म कर दें क्लास लाइव हो चुकी है, फिर क्लास को स्टार्ट किया जाए। जैसे कि तो क्वेश्चन नंबर 52 से स्टार्ट करते हैं। क्वेश्चन नंबर 52, ये जो सीरीज चल रही है सिलेक्शन सीरीज चल रही है, और सिलेक्शन सीरीज के अंतर्गत हम लोग सब्जेक्ट वाइज पीवाईक्यू सॉल्व कर रहे हैं। मतलब सब्जेक्ट वाइज आपका जो ईयर पीवाईक्यू है वो क्वेश्चन हम लोग यहाँ सॉल्व करेंगे और लगभग 15,000 क्वेश्चन का टारगेट लिया गया है। तो उसी सीरीज में आज हम 52 नंबर क्वेश्चन सॉल्व करने वाले हैं। तो फटाफट आप लोग क्लास से जुड़ जाएंगे और एक बार कंफर्म करेंगे ऑडियो वीडियो क्लियर है, एक बार कंफर्म करेंगे। तो क्वेश्चन नंबर स्टार्ट करते हैं क्वेश्चन नंबर 52 से। निम्नलिखित में से कौन सा सुमेलित नहीं है? देखेंगे, सार्वजनिक स्वास्थ्य एवं स्वच्छता राज्य सूची, जनगणना संघ सूची, राज्यसभा में सीटों का बंटवारा द्वितीय अनुसूची, दल बदल विरोध दसवीं अनुसूची। तो आपका प्रश्न क्या था, कौन सा सुमेलित नहीं है? तो देखेंगे सी इसका आंसर होगा, राज्यसभा में सीटों का जो बंटवारा है वो चौथी अनुसूची के अंतर्गत है। श्रवण गुड इवनिंग, कैसे हैं? तो राज्यसभा में जो सीटों का बंटवारा है ये आपकी किस अनुसूची के अंतर्गत है? अनुसूची अनुसूची चार में। पहली अनुसूची में क्या है? पहली अनुसूची में ओके, वॉइस कम आ रही है क्या? यहां से तो ठीक है। आप लोग एक बार जो लोग भी ईयरफोन इस्तेमाल करते हैं एक बार देख लेंगे, दोनों ईयरफोन लगाइएगा क्योंकि ये थोड़ी सी प्रॉब्लम चल रही है इस वक्त।
ठीक है, तो पहली अनुसूची में क्या है? पहली अनुसूची में है राज्य एवं संघ राज्य क्षेत्र। पहली अनुसूची में क्या है? राज्य एवं संघ राज्य क्षेत्र। दूसरी अनुसूची में क्या है? पदाधिकारियों के वेतन, भत्ते, पेंशन का प्रावधान किया गया है। तीसरी अनुसूची में क्या किया गया है? कुछ भारतीय पदाधिकारियों के शपथ के प्रारूप का प्रावधान किया गया है। और चौथी अनुसूची में क्या है? चौथी अनुसूची में राज्यसभा में सीटों का बंटवारा। पांचवी अनुसूची में क्या है? पांचवी अनुसूची में अनुसूचित क्षेत्र, जनजाति क्षेत्र के प्रशासन और नियंत्रण से संबंधित प्रावधान किए गए हैं। छठी अनुसूची में, छठी अनुसूची में आपके असम, मेघालय, त्रिपुरा, मिजोरम राज्य के अनुसूचित क्षेत्र, जनजाति क्षेत्र के प्रशासन एवं नियंत्रण का उपबंध किस अनुसूची में किया गया? छठी अनुसूची में। सातवीं अनुसूची की आपका किससे संबंधित है? तो सातवीं अनुसूची में केंद्र एवं राज्य, केंद्र और राज्य के बीच शक्तियों का बंटवारा किया गया है, जिसके अंतर्गत तीन अनुसूचियां बनाई गई है। कौन कौन सी? संघ सूची, राज्य सूची और आपका समवर्ती सूची। आठवीं अनुसूची में क्या है? भाषाएं हैं, जो आपकी वर्तमान में कुल 22 भाषाएं हैं। तो भाषाओं का उल्लेख या उपबंध किस अनुसूची में किया गया है? आठवीं अनुसूची में किया गया है। नवी अनुसूची में क्या है? नवी अनुसूची आपकी भूमि सुधार से संबंधित है, नवी अनुसूची। फिर आपका आता है दसवीं अनुसूची, जो दल बदल विरोध से संबंधित है। तो दल बदल विरोध से संबंधित उपबंध किस अनुसूची में किया गया है? दसवीं अनुसूची में। ग्यारहवीं अनुसूची में क्या है? तो आपके ग्राम पंचायत, पंचायती राज का उपबंध ग्यारहवीं अनुसूची में किया गया है। बारहवीं अनुसूची में क्या है? तो बारहवीं अनुसूची में जो चौहत्तर चौहत्तरवां संविधान संशोधन उन्नीस सौ तिरानवे के द्वारा नगर पालिका का उपबंध किस सूची में किया गया है? बारहवीं अनुसूची में। तो ये आपके कुल बारह अनुसूची थे। तो चौथी अनुसूची में क्या है? चौथी अनुसूची में राज्यसभा में सीटों का बंटवारा। ठीक है, आगे बढ़ेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 53, शिक्षा जो प्रारंभ में राज्य सूची का विषय था स्थानांतरित किसमें कर दिया गया है? शिक्षा क्या था? शिक्षा प्रारंभ में राज्य सूची का विषय था, अब स्थानांतरित करके किस सूची में कर दिया गया है? आंसर करेंगे यहाँ पर, हाँ सॉरी, यहाँ पे ये शिक्षा जो प्रारंभ में राज्य सूची का विषय था उसको स्थानांतरित किस संविधान संशोधन द्वारा किया गया है? तो ये आपका जो किया गया है बयालीसवें संविधान संशोधन द्वारा। ठीक है, किस संविधान संशोधन द्वारा? बयालीसवें संविधान संशोधन द्वारा इसको राज्य सूची के विषय से किसमें कर दिया गया? समवर्ती सूची में। आगे बढ़ेंगे।
क्वेश्चन नंबर 54, सुम, सुम, मिलान वाले आपके प्रश्न हैं, तो देखेंगे मिलान वाले प्रश्न। केंद्र सूची, राज्य सूची, समवर्ती सूची, अवशिष्ट सूची। तो केंद्र सूची में आपका क्या आ जाएगा? केंद्र सूची में आपका आएगा जनगणना, एक आपका थ्री हो जाएगा। राज्य सूची का विषय क्या होगा? तो पुलिस और सार्वजनिक व्यवस्था, ये आपके राज्य सूची के विषय होंगे, तो बी का आपका वन हो जाएगा। समवर्ती सूची में क्या आएगा? जनसंख्या नियंत्रण और परिवार नियोजन, तो सी का फोर होगा। अवशिष्ट विषय किसके, अवशिष्ट विषय में क्या आ जाएगा? अंतरिक्ष अनुसंधान, तो डी का क्या हो जाएगा? Two. Three one four two किस ऑप्शन में है देखेंगे, थ्री वन फोर टू, तो आपका ए करेक्ट आंसर हो जाएगा। क्लियर है सभी को? आगे बढ़ेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 55, भारतीय संविधान की सातवीं अनुसूची के अंतर्गत संघ सूची में निम्नलिखित में से किसका उल्लेख है? भारतीय संविधान की सातवीं अनुसूची के अंतर्गत संघ सूची में हमें ये बताना है कि संघ सूची में किसका उल्लेख नहीं है। ध्यान देंगे तो देखेंगे बैंकिंग, बीमा, जनगणना, गैस। बैंकिंग, बीमा, जनगणना, ये सब आपके क्या है? जनगणना हो गए, ये सब आपके संघ सूची के विषय हैं। गैस किसमें आ जाएगा? गैस आपका राज्य सूची का विषय है। गैस किसका विषय है? गैस राज्य सूची का विषय, ठीक है। आगे बढ़ेंगे। क्वेश्चन नंबर 56, भारतीय संविधान की सातवीं अनुसूची के अंतर्गत राज्य सूची में निम्नलिखित में से किसका उल्लेख है? भारतीय संविधान की सातवीं अनुसूची के अंतर्गत राज्य सूची में हमें ये बताना राज्य सूची के कौन सा, राज्य सूची के कौन से विषय हैं। तो देखेंगे शिक्षा, विद्युत, रेलवे, पुलिस, वन। तो आपका जो पुलिस होता है, रे, पुलिस या रेलवे पुलिस कुछ भी पूछेगा तो उत्तर आपका राज्य सूची होगा। अगर यहाँ पर रेलवे पूछ ले, रेलवे, रेलवे जैसे आपके बैंकिंग हो गए, डाक, तार, मुद्रा, ये सब, और विदेशी मामले जो आपके विदेशी मामले होते हैं, ये सब किसमें जाते हैं? ये सब आपके संघ सूची में जाते हैं। रेलवे आपका किस सूची का विषय है? रेलवे संघ सूची का। तो रेलवे की बात आएगी तो आप लोग संघ सूची करेंगे, पर अगर पुलिस, रेलवे पुलिस की बात आए तो आप लोग राज्य सूची करेंगे। तो राज्य सूची का विषय क्या होगा? Railway police. शिक्षा, शिक्षा समवर्ती सूची का विषय है। पहले शिक्षा क्या था? राज्य सूची का विषय था, पर शिक्षा का बहुत महत्व है राष्ट्रीय स्तर पर, तो इसलिए क्या किया गया? शिक्षा को क्या बनाया गया? समवर्ती सूची का विषय बनाया गया। विद्युत आपका समवर्ती सूची का विषय है, विद्युत। वन भी आपका क्या है? समवर्ती सूची का विषय है, वन। आगे बढ़ेंगे, नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 57, निम्नलिखित में से कौन सा राज्य सूची में है? यहां से देखिए, जो आपका सातवीं अनुसूची है, सातवीं अनुसूची में केंद्र और राज्य के बीच शक्तियों का बंटवारा किया गया है, और शक्तियों के बंटवारे में क्या किया गया? विषयों को बांटा गया है कि क्या राज्य सूची का विषय होगा, क्या केंद्र का विषय होगा, क्या समवर्ती सूची का विषय होगा, मतलब ऐसा विषय जिसपे दोनों कानून बना सकते हैं। तो यहाँ पर जो विषय है, कुछ महत्वपूर्ण विषय बार बार एग्जाम में पूछे जाते हैं, तो हमें पता होना चाहिए कि राज्य के कौन, राज्य सूची में कौन से विषय आते हैं, आपके केंद्र सूची में कौन से विषय आते हैं, समवर्ती सूची में कौन से विषय आते हैं, मुख्य मुख्य हमें विषय पता होने चाहिए। अनिकेत हेलो। तो राज्य आपका रेलवे पुलिस, अभी हमने पीछे ही देखा कि रेलवे पुलिस क्या है, राज्य सूची का विषय है। निगम कर जनगणना, निगम कर जन, ये संघ सूची का विषय होगा, ठीक है, संघ सूची का। जनगणना भी आपका संघ सूची का विषय है। आर्थिक एवं सामाजिक नियोजन, आर्थिक एवं सामाजिक नियोजन ये भी आपका समवर्ती सूची का विषय है, ठीक है, समवर्ती सूची का विषय है। आगे बढ़ेंगे, नेक्स्ट, निम्नलिखित में से कौन सा विषय भारतीय संविधान की सातवीं, भारतीय संविधान की सातवीं अनुसूची की सूची थर्ड, सूची थर्ड किसे कहते हैं? समवर्ती सूची को ही कहते हैं, जो आपका सूची थर्ड होता है। सूची थर्ड समवर्ती सूची में शामिल है। निम्नलिखित में से कौन सा विषय भारतीय संविधान की सातवीं अनुसूची की सूची थर्ड, सूची थर्ड मतलब समवर्ती सूची को कहते हैं, समवर्ती सूची में शामिल है। तो देखेंगे दंड प्रक्रिया, पुलिस, कारागार, लोक व्यवस्था, क्या होगा इसका आंसर?
तो आपका आंसर होगा दंड प्रक्रिया। दंड प्रक्रिया क्या है? समवर्ती सूची का विषय है। मैं ठीक हूं अनिकेत, आप कैसे हो? ठीक है, तो दंड प्रक्रिया ये कैसा विषय है आपका? ये आपका समवर्ती सूची का विषय है। आगे बढ़ेंगे, नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 59, विवाह, विवाह विच्छेद, गोद लेना संविधान की सातवीं अनुसूची में निम्नलिखित में से किसके अंतर्गत सम्मिलित किए गए हैं? देखेंगे, सूची वन केंद्र सूची में, सूची टू राज्य सूची में, सूची थर्ड समवर्ती सूची में। तो इसका करेक्ट आंसर क्या होगा? समवर्ती सूची में इसे लिया गया। विवाह, विवाह विच्छेद, गोद लेना, ये आपके किस अनुसूची में आएगा, किस सूची में आएगा? समवर्ती सूची में। एक बार आप लोग क्लास को शेयर कर देंगे। आगे बढ़ेंगे, नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 60, भारतीय संविधान की छठी अनुसूची में निम्नलिखित में से किन राज्यों में जनजाति क्षेत्र के प्रशासन से संबंधित है? भारतीय संविधान की छठी अनुसूची निम्नलिखित में से किन राज्यों के जनजाति क्षेत्रों के प्रशासन से संबंधित है? अभी मैंने बताया था कि पांचवी जो आपकी अनुसूची होती है, पांचवी, इसमें अनुसूचित क्षेत्र और जनजाति क्षेत्र से संबंधित जो है प्रावधान किसमें किए गए हैं? पांचवी अनुसूची में। तो अनुसूचित क्षेत्र और जनजाति क्षेत्र के प्रशासन और नियंत्रण का उपबंध किया गया है पांचवी अनुसूची में। पर जैसे अभी हमने बताया था, मेघालय, त्रिपुरा, मिजोरम और असम, मेघालय, त्रिपुरा, मिजोरम, असम राज्यों को किस अनुसूची में रखा गया? छठी अनुसूची में। तो मेघो, मेघालय, त्रिपुरा, त्रिपुरा, असम और आपका मिजोरम जो होगा ये छठी अनुसूची में आएगा। ठीक है, क्वेश्चन नंबर सिक्सटी का बी करेक्ट आंसर होगा। आगे बढ़ेंगे, नेक्स्ट सिक्सटी वन, राज्य भूमि सुधार अधिनियमों को संवैधानिक सुरक्षा प्रदान करने हेतु सम्मिलित किया गया था। ओके, ठीक है, बताइए राज्य भूमि सुधार अधिनियम को संवैधानिक सुरक्षा प्रदान करने के लिए हेतु मतलब किसमें सम्मिलित किया गया था? तो नवी अनुसूची में। जैसे कि आपकी जो नवी अनुसूची है, पहला संविधान संशोधन 1951 के द्वारा पहली अनुसूची जोड़ी गई थी। मूल संविधान में कुल कितनी अनु, अनुसूची थी? तो मूल संविधान में कुल आठ अनुसूची थी। नवी अनुसूची पहला संविधान संशोधन 1951 के द्वारा जोड़ा गया। क्यों जोड़ा गया? उस समय जमींदारी उन्मूलन चल रही थी और जमींदारी उन्मूलन में क्या करना था? भूमि सुधार पर ध्यान देना था। तो इसलिए भूमि सुधार को, जो भूमि सुधार हो उसे न्यायालय में चुनौती ना दी जा सके, इसके लिए क्या किया गया था? इसके लिए नवी अनुसूची का उपबंध किया गया और नवी अनुसूची में जो भी अधिनियम, बीएनएम, विनियम बनाए जाते थे उन्हें हम न्यायालय में उस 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 समय में जो उस पहले संविधान संशोधन के द्वारा नवी अनुसूची के अंतर्गत जो भी अधिनियम विनियम बनाए जाते थे उसे न्यायालय में चुनौती नहीं दिया जा सकता था। पर वर्तमान में नहीं है। वर्तमान में क्या है कि नवी अनुसूची के अंतर्गत भी अगर कोई अधिनियम, विनियम या कोई कानून बनता है तो उसकी न्यायिक समीक्षा, न्यायिक पुनराविल न्यायिक पुनरावलोकन किया जा सकता था। पर उस समय संवैधानिक सुरक्षा प्रदान करने के लिए ही नवी अनुसूची बनाई गई थी। तो आपका क्वेश्चन नंबर 61 का बी राइट आंसर होगा। 62 कोहेलो केस भारत के संविधान के किस अनुसूची से संबंधित है? कोहेलो केस भारत के संविधान के किस अनुसूची से संबंधित है? आंसर करेंगे। सातवीं अनुसूची, आठवीं, नवी इसका करेक्ट आंसर होगा। जो आपकी नवी अनुसूची है ये किससे संबंधित है? कोहेलो केस बनाम तमिलनाडु, कोहले कोहेलो केस बनाम तमिलनाडु से ये संबंधित है। तो कोहेलो केस में ही ये मतलब न्यायालय ने निर्णय दिया कि नवी अनुसूची के अंतर्गत बनाए गए भी जो भी अधिनियम और कानून होंगे उनका न्यायिक समीक्षा किया जा सकता। किन आधारों पर? अगर वो जो आपके तिहत्तरवा जो आपका केशवानंद भारती वाद था 1973, उसमें एक सिद्धांत दिया गया था मूल ढांचा का। तो अगर कोई भी ऐसा कानून जो मूल ढांचे का उल्लंघन करता है तो उस कंडीशन में उसकी न्यायिक समीक्षा न्यायालय द्वारा क्या कर सकती है, की जा सकती है। तो इसमें नवी अनुसूची किससे संबंधित है? कोहेलो केस से संबंधित है। क्वेश्चन नंबर 63, भारतीय संविधान की किस अनुसूची में दल बदल विरोधी कानून को रखा गया है? भारतीय संविधान की किस अनुसूची में दल दल बदल विरोधी कानून को रखा गया है? तो ये आपका हो जाएगा दसवीं अनुसूची। दसवीं अनुसूची में दल बदल विरोध कानून का उपबंध किया गया है। ये किस किस संशोधन द्वारा किया गया था? तो बावनवा संविधान संशोधन 1985 के द्वारा आपका दसवीं अनुसूची को संविधान में जोड़ा गया था। किस संविधान संशोधन द्वारा? बावनवा संविधान संशोधन 1985 के द्वारा। आगे बढ़ेंगे। क्वेश्चन नंबर 64, संविधान की ग्यारहवीं अनुसूची किससे संबंधित है? संविधान की ग्यारहवीं अनुसूची किससे संबंधित है? तो आपकी ग्यारहवीं अनुसूची पंचायती राज से संबंधित है। ठीक है, तिहत्तरवां संविधान संशोधन उन्नीस सौ तिरानवे के द्वारा कौन सी अनुसूची जोड़ी गई? तो तिहत्तरवां संविधान संशोधन उन्नीस सौ तिरानवे के द्वारा आपकी ग्यारहवीं अनुसूची को जोड़ा गया था। और ग्यारहवीं अनुसूची में क्या किया गया था? पंचायती राज का गठन किया गया था। आगे बढ़ेंगे, नेक्स्ट आप लोग आंसर करें, तब तक पानी पी लेते हैं। अब आपके उद्देशिका से प्रश्न आ गए, ठीक है, अनुसूची से आपके प्रश्न खत्म हो गए, अब उद्देशिका से प्रश्न होंगे। देखेंगे क्वेश्चन नंबर 65 का आंसर देखेंगे। संविधान की उद्देशिका के संबंध में निम्न कथनों पर विचार करिए और दिए गए कूट की सहायता से बताइए कि कि इनमें से कौन सा सही है। देखेंगे, पंडित नेहरू द्वारा प्रस्तुत ऑब्जेक्टिव प्रस्ताव अंतोगत्ता उद्देशिका बना, इसकी प्रकृति न्याय योग्य नहीं है, इसका संशोधन नहीं किया जा सकता है, संविधान के विशिष्ट प्रावधानों को यह रद्द नहीं कर सकता है। तो ये जो कथन है आपके चारों कथन सही है, तो इसमें आपका जो आंसर होगा यहाँ पर ऑप्शन आपके होने चाहिए वन टू थ्री फोर, क्योंकि पंडित नेहरू द्वारा प्रस्तुत ऑब्जेक्टिव प्रस्ताव मतलब उद्देश्य प्रस्ताव ही अंतोगत्ता क्या बना, उद्देशिका बना, बिल्कुल सही है। इसकी प्रति प्रकृति न्याय योग्य नहीं है, ये भी सही है, क्योंकि प्रस्तावना अगर कोई भी प्रस्तावना का मतलब कोई सरकार या व्यक्ति अवहेलना कर देता है तो इसे हम न्यायालय द्वारा लागू नहीं करवा सकते, तो बिल्कुल सही है कि ये प्रक, इसकी प्रकृति न्याय योग्य नहीं है, ये भी आपका सही है। इसका संशोधन, हाँ राइट, इसमें one three four one two four होगा, वन टू फोर इसका संशोधन किया जा सकता वर्तमान में। अगर जैसे कि अभी आपका जब केशवानंद भारती मामला आया 1973 का, तो उसके बाद क्या किया गया, संशोधन हुआ और संशोधन के द्वारा बयालीसवां संविधान संशोधन 1976 का संशोधन हुआ, जिसके द्वारा समाजवादी, पंथ निरपेक्ष और अखंडता शब्द को जोड़ा गया। तो इसमें आंसर हो जाएगा वन टू फोर, बी इसका करेक्ट आंसर, क्योंकि इसमें लिखा है इसका संशोधन नहीं किया जा सकता, आपका प्रस्तावना का संशोधन किया जा सकता है, पर ये ध्यान देना होगा कि उसके मूल ढांचा का उल्लंघन नहीं होना चाहिए, जो बेसिक इंस्ट्रक्चर है उसका उल्लंघन नहीं होना चाहिए। अगर संविधान को ऐसा कोई संशोधन है जो संविधान को मजबूत कर रहा है, संविधान में सकारात्मक बदलाव ला रहा है, तब तो संशोधन किया जा सकता है। पर अगर कोई नकारात्मक बदलाव है जिससे संविधान जो है, संविधान का जो अस्तित्व है उस पर दिक्कत आती है, तो उस समय संशो, वो संशोधन नहीं किया जा सकता जिसके जिससे मूल सिद्धांत का उल्लंघन हो। ठीक है, तो वन टू फोर इसका करेक्ट आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर सिक्सटी सिक्स, भारतीय गणतंत्र की 26 जनवरी 1950 को सही संवैधानिक वस्तु वस्तु स्थिति क्या थी जब संविधान लागू किया गया था? यहाँ पर प्रश्न ये है कि 26 जनवरी 1950 को जब संविधान लागू हुआ तो उसकी संविधान की वस्तु स्थिति क्या थी? तो देखेंगे, लोकतंत्रात्मक गणतंत्र, संपूर्ण प्रभुत्व संपन्न धर्मनिरपेक्ष धर्म निरपेक्ष लोकतंत्रात्मक गणराज्य, संपूर्ण प्रभुत्व संपन्न लोकतंत्रात्मक गणराज्य होगा। क्योंकि जो आपका बयालीसवां संविधान 1976 था, 1976 में बदला संशोधन हुआ था, जिसके द्वारा पंथ निरपेक्ष, समाजवादी, पंथ निरपेक्ष और अखंडता शब्द को जोड़ा गया था। पर जब 26 जनवरी 1950 को संविधान लागू हुआ था तो उस समय स्थिति क्या थी? उस समय संपूर्ण प्रभुत्व संपन्न लोकतंत्रात्मक गणराज्य उस समय था। परिवर्तन बाद में हुआ था। बाद में क्या होता? बाद में हुआ था प्रभुत्व संपन्न प्रभुत्व संपन्न समाजवादी पंथ निरपेक्ष लोकतंत्रात्मक गणराज्य। आगे बढ़ेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर सिक्सटी सेवन, निम्नलिखित में से कौन भारत को धर्मनिरपेक्ष राज्य वर्णित करता है? निम्नलिखित में से कौन भारत को धर्मनिरपेक्ष राज्य वर्णित करता है? देखेंगे, मौलिक अधिकार, संविधान की प्रस्तावना, नवीं अनुसूची या राज्य के नीति निदेशक तत्व। तो इसका राइट आंसर क्या होगा? संविधान की प्रस्तावना। संविधान की प्रस्तावना में ही जो है उपबंध किया गया है। क्या का उपबंध किया गया कि भारत को एक संपूर्ण प्रभुत्व संपन्न समाजवादी पंथ निरपेक्ष लोकतंत्रात्मक गणराज्य बनाने के लिए तथा उसके समस्त नागरिकों को सामाजिक, आर्थिक, राजनीतिक न्याय, विचार, अभिव्यक्ति, विश्वास, धर्म और उपासना की स्वतंत्रता, प्रतिष्ठा और अवसर की समता प्राप्त कराने के लिए उन सब में व्यक्ति की गरिमा और राष्ट्र की एकता और अखंडता सुनिश्चित करने के, करने वाली बंधुता बढ़ाने के लिए दृढ़ संकल्प होकर अपनी संविधान, अपनी इस संविधान सभा में आज तारीख 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास को संविधान को क्या किया जाता है? अंगीकृत, अधिनियमित और आत्मार्पित किया जाता है। ठीक है, तो पंथ निरपेक्ष की बात कहाँ पर होती है? प्रस्तावना में होती है। क्वेश्चन नंबर 68, भारतीय संविधान की प्रस्तावना में धर्मनिरपेक्ष और समाजवादी शब्द कब जोड़े गए थे? तो अभी आपको बताया गया था कि धर्मनिरपेक्ष, समाजवादी और अखंडता किस संविधान संशोधन द्वारा जोड़ा गया? बयालीसवां संविधान संशोधन 1976 के द्वारा। क्वेश्चन नंबर 69, भारत के संविधान के आमुख, भारत के संविधान के आमुख का लक्ष्य उसके सभी नागरिक नागरिकों के लिए सुनिश्चित करना है। तो देखेंगे, सामाजिक तथा आर्थिक न्याय सही है, विचार तथा अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता, अभी हम लोगों ने देखा विचार, अभिव्यक्ति, धर्म, आ, विचार, अभिव्यक्ति, विश्वास, धर्म, उपासना की स्वतंत्रता है, तो विचार और अभिव्यक्ति की भी स्वतंत्रता है, ये भी आपका सही है। प्रतिष्ठा और अवसर की समानता है, कैसी समानता है? प्रतिष्ठा और अवसर की समानता है, ये भी सही है। तो आपका इसमें चारों ऑप्शन सही होगा। क्वेश्चन नंबर 69 में चारों ऑप्शन आपके सही हैं। आगे बढ़ेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 70, भारत के संविधान की प्रस्तावना में कितने प्रकार के न्याय, स्वतंत्रता, समानता तथा भ्रातृत्व का उल्लेख किया गया है? और ये प्रश्न आपका इंपॉर्टेंट है, ठीक है। भारतीय संविधान की प्रस्तावना में कितने प्रकार की न्याय बा, की बात की गई है? तो तीन प्रकार की। कौन कौन से? सामाजिक, आर्थिक, राजनीतिक न्याय। फिर पूछा गया है तीन प्रकार की। फिर पूछा गया कितने प्रकार की स्वतंत्रता है? तो कितने प्रकार की स्वतंत्रता है? विचार, अभिव्यक्ति, विश्वास, धर्म और उपासना की स्वतंत्रता है। तो पांच प्रकार की आपकी स्वतंत्रता हो गई। कितने प्रकार की समानता है? तो प्रतिष्ठा और अवसर की समानता की बात की गई है, तो दो प्रकार की आपकी समानता हो गई। और भ्रातृत्व, भ्रातृत्व मतलब बंधुत्व की बात की गई, तो एक प्रकार की आपके बंधुत्व की बात की गई है। तो क्वेश्चन नंबर सेवेंटी का एक करेक्ट आंसर होगा। आगे बढ़ेंगे नेक्स्ट। भारतीय संविधान की उद्देशिका में कितने प्रकार की न्याय की व्यवस्था की गई है? अभी हम लोगों ने पीछे देखा कितने प्रकार की न्याय की व्यवस्था की गई है, तीन प्रकार की। कौन कौन सी? सामाजिक, आर्थिक, राजनीतिक न्याय की व्यवस्था प्रस्तावना में की गई है। तो तीन प्रकार की न्याय की व्यवस्था की गई है। क्वेश्चन नंबर सेवेंटी टू, भारत के संदर्भ में निम्नलिखित में से कौन धर्मनिरपेक्ष शब्द का सही भाव व्यक्त करता है? तो देखेंगे धर्मनिरपेक्ष शब्द का कौन सा विकल्प सही अर्थ दे रहा है। भारत में अनेक धर्म है, बिल्कुल नहीं, ये आपका गलत होगा। भारतीयों को धार्मिक स्वतंत्रता प्राप्त है, हाँ सॉरी, देखिए यहाँ पर ये सही तो है पर प्रश्न के अकॉर्डिंग नहीं सही है, ठीक है। भारत में अनेक धर्म है, बिल्कुल सही बात है, पर ये आंसर हमारा नहीं होगा क्योंकि हमें बताना है कि धर्मनिरपेक्ष का सही अर्थ क्या है। भारतीयों को धार्मिक स्वतंत्रता प्राप्त है, बिल्कुल अभी जो आपके पांच प्रकार की स्वतंत्रता बताई गई है उसमें आपके धर्म, उपासना, विश्वास, विचार, अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता की बात की गई है। धर्म अनुपालन व्यक्ति की इच्छा पर निर्भर है, बिल्कुल व्यक्ति की इच्छा पर निर्भर है, कोई जोर जबरदस्ती नहीं है कि आपको इसी धर्म का पालन करना है। भारत में राज्य, भारत में राज्य का कोई धर्म नहीं, डी अब इसका आंसर होगा। जो भारत राज्य है, हमारा जो देश है, भारत राज्य का कोई धर्म नहीं है। जैसे कि आपके पाकिस्तान हो गए, वहां पर एक धर्म है, इस्लाम धर्म को उन्होंने अपनाया है। तो हमारे यहाँ ऐसा कोई धर्म नहीं है, सभी धर्म को हमारे यहाँ मान्यता मिली है पर किसी एक को नहीं अपनाया गया। तो भारतीय, भारत में राज्य का, राज्य मतलब देश का कोई धर्म नहीं है, यही इसका करेक्ट आंसर होगा।
73, क्वेश्चन नंबर 73 को देखेंगे। निम्नलिखित में से कौन सा भारतीय संविधान की प्रस्तावना में उल्लिखित नहीं है? निम्नलिखित में से कौन सा भारतीय संविधान की प्रस्तावना में उल्लेखित नहीं है? देखेंगे तो आपका संप्रभुता, लोकतंत्रात्मक, पंथ निरपेक्ष का उल्लेख किया गया है। डी संघी, संघी का उल्लेख हमारी प्रस्तावना में नहीं किया गया है। ठीक है, ना ही हमारे संविधान में भी संघी शब्द का प्रयोग नहीं किया गया है। बस यह कहा गया है कि भारत क्या है, भारत राज्यों का संघ है। जैसे कि आप लोग अनुच्छेद एक पढ़ते हैं तो अनुच्छेद एक में क्या है, अनुच्छेद एक में क्या कहता है, भारत अर्थात इंडिया, इंडिया अर्थात भारत क्या है, राज्यों का संघ है। ठीक है, तो भारत में संघी, भारत के संविधान में संघी शब्द का वर्णन नहीं मिलता है, बल्कि संघ शब्द का वर्णन मिलता है। क्वेश्चन नंबर 74, भारतीय संविधान की प्रस्तावना में निम्नलिखित में से किस स्वतंत्रता का वर्णन नहीं है? ध्यान से पढ़ेंगे प्रश्न को। भारतीय संविधान की प्रस्तावना में निम्नलिखित में से किस स्वतंत्रता का वर्णन नहीं है? तो देखेंगे, विचार की स्वतंत्रता बिल्कुल है, विचार प्रकट करने की स्वतंत्रता बिल्कुल है, विश्वास की स्वतंत्रता। तो अभी आपको पांच प्रकार की स्वतंत्रता और आपको याद होना चाहिए पांच प्रकार की कौन-कौन सी स्वतंत्रता है। विचार, अभिव्यक्ति, विश्वास, धर्म, उपासना। तो यहाँ पर जो आपकी विचार प्रकट करने की स्वतंत्रता मतलब अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता, विश्वास की भी स्वतंत्रता है और विचार की भी स्वतंत्रता है। आर्थिक स्वतंत्रता नहीं है। ठीक है, आर्थिक क्या है, आर्थिक न्याय है, ना कि आर्थिक स्वतंत्रता। हमारे जो प्रस्तावना में, संविधान में आर्थिक न्याय की बात की गई है, आर्थिक स्वतंत्रता की बात नहीं की गई है। ठीक है, जैसे कि तीन प्रकार के न्याय है ना, सामाजिक, आर्थिक, राजनीतिक। तो तीन प्रकार के न्याय है, पांच, पांच प्रकार की स्वतंत्रता है, दो प्रकार की समानता है, कौन कौन सी, प्रतिष्ठा और अवसर की समानता, और एक प्रकार का भातृत्व या बंधुत्व है। ठीक है, बंधुता। तो आपका क्वेश्चन नंबर चौहत्तर का डी करेक्ट आंसर होगा। आगे बढ़ेंगे, नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 75, भारतीय संविधान का कौन सा भाग संविधान की आत्मा कहलाता है?
तो यहाँ पर जो आंसर होगा, देखिए यहाँ पर उद्देशिका ही आंसर होगा। वैसे यहाँ पर आत्मा वाले प्रश्न से थोड़ा सा कंफ्यूजन होता है, जैसे कि डॉक्टर बी आर अंबेडकर ने सम जो हमारा आर्टिकल 32 है, अनुच्छेद 32 को क्या कहा है? अनुच्छेद 32 जिसमें संवैधानिक उपचारों का उपबंध किया गया है, उसको क्या माना है बी आर अंबेडकर जी ने? उसको माना है संविधान की आत्मा। ठीक है, संविधान की आत्मा। तो यहाँ पर आत्मा का जिक्र दो जगह मिलेगा, पर उद्देशिका को आत्मा किसने माना है, प्रस्तावना को आत्मा किसने माना है? तो सुभाष कश्यप ने माना है। सुभाष कश्यप का कथन है कि क्या है, संविधान शरीर है, संविधान क्या है, शरीर है, और प्रस्तावना उसकी आत्मा। तो प्रस्तावना को किसने आत्मा कहा? सुभाष कश्यप ने कहा था। के एम मुंशी ने कहा, क्या कहा था? के एम मुंशी ने कहा था जो हमारी प्रस्तावना है, जो हमारी उद्देशिका है, वो संविधान की जन्म कुंडली है। और डॉक्टर बी आर अंबेडकर ने संविधान को क्या कहा था? डॉक्टर बी आर अंबेडकर जी ने संविधान को कहा था कि संविधान एक पवित्र दस्तावेज है। तो के एम मुंशी ने प्रस्तावना को संविधान की जन्म कुंडली कहा, जन्म पत्री कहा। सुभाष कश्यप ने उद्देशिका को क्या कहा कि उद्देशिका क्या है, संविधान की आत्मा है, और संविधान क्या है, संविधान शरीर है, और उद्देशिका क्या है, उद्देशिका संविधान की आत्मा है। यह कथन किसका है? सुभाष कश्यप का। तो भा कौन सा भाग संविधान की आत्मा कहलाता है? उद्देशिका भी कहलाता है। और अगर डॉक्टर बी आर अंबेडकर का कथन करके पूछे तो उस कंडीशन में उत्तर बदल जाएगा, क्योंकि डॉक्टर बी आर अंबेडकर ने संवैधानिक उपचार जो आपके अनुच्छेद 32 के अंतर्गत उपबंध किया गया है उसको संविधान की आत्मा माना है। क्वेश्चन नंबर 76, किस वाद के फैसले में सर्वोच्च न्यायालय ने सर्वप्रथम घोषित किया कि उद्देशिका उद्देशिका संविधान का हिस्सा नहीं है? किस वाद के फैसले में सर्वोच्च न्यायालय ने सर्वप्रथम, प्रश्न पर ध्यान देंगे, सर्वप्रथम घोषित किया कि उद्देशिका संविधान का हिस्सा नहीं है? तो ये बहुत ही प्रसिद्ध वाद है, बेरुबारी वाद। ठीक है, बेरुबारी वाद में न्यायालय ने क्या माना कि संविधान जो है, मतलब उद्देशिका प्रस्तावना क्या है, उद्देशिका प्रस्तावना प्रियम्बल क्या है, संविधान का भाग नहीं है, और जब संविधान का भाग नहीं है तो हम उसमें संशोधन नहीं कर सकते। ये किसका मानना था? बेरुबारी वाद में ये माना गया था आपका।
Next question, question number 77, निम्नलिखित में से किस वाद में उच्चतम न्यायालय ने धारणा की कि उद्देशिका संविधान का भाग है? उद्देशिका संविधान का भाग है, किस वाद में देखेंगे? यूनियन ऑफ इंडिया बनाम डॉक्टर कोहली, बनारसी दास बनाम स्टेट ऑफ यूपी, बोम्मई बनाम यूनियन ऑफ इंडिया, मलक सिंह बनाम स्टेट ऑफ पंजाब। तो इसका आपका राइट आंसर हो जाएगा मुंबई बनाम यूनियन ऑफ इंडिया। मुंबई बनाम यूनियन ऑफ इंडिया में माना गया कि संविधान क्या है, संविधान उद्देशिका संविधान का क्या है, भाग है। ठीक है। क्वेश्चन नंबर 78, निम्नलिखित विवादों में से किसमें सर्वोच्च न्यायालय ने प्रस्तावना, प्रस्तावना को संविधान की मौलिक संरचना का भाग स्वीकार किया? तो देखेंगे बेरूबारी, एके गोपालन विवाद, प्रीवी पर्स विवाद या केशवानंद भारती विवाद। तो बहुत ही प्रसिद्ध है केशवानंद भारती 1973 का वाद, ठीक है, जिसके अंतर्गत जो है प्रस्तावना को संविधान का भाग माना गया और ये भी माना गया कि प्रस्तावना में संशोधन किया जा सकता है, पर वहां पर एक सिद्धांत आया, क्या आया कि मूल सिद्धांत, जो कि संविधान का जो मूल ढांचा है, मूल ढांचा का सिद्धांत किस वाद में आया? तो केशवानंद भारती वाद में आया कि संविधान के मूल ढांचा में परिवर्तन नहीं किया जा सकता है, बाकी संविधान की प्रस्तावना में या जो है संशोधन किया जा सकता है, बस मूल ढांचा को छोड़कर। ठीक है, तो मूल ढांचा का सिद्धांत किस वाद के अंतर्गत हम सर्वप्रथम मिला था? केशवानंद भारती वाद में। और केशवानंद भारती वाद में ही माना गया कि प्रस्तावना क्या है, संविधान का भाग है और इसमें संशोधन किया जा सकता है। फिर क्या, फिर पहला संशोधन हुआ जिसे हम लघु संविधान भी कहते हैं, बयालीसवां संविधान संशोधन 1976, और उसके अंतर्गत पंथ समाजवादी, पंथ निरपेक्ष और अखंडता शब्द को कहाँ जोड़ा गया? हमारे संविधान की प्रस्तावना में जोड़ा गया। आगे बढ़ेंगे, नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 79, भारतीय संविधान की प्रस्तावना में जिन आदर्शों जिन आदर्शों और उद्देश्यों की रूपरेखा दी गई उनकी व्याख्या की गई थी। ठीक है, भारतीय संविधान की प्रस्तावना में जिन आदर्शों एवं उद्देश्यों की रूपरेखा दी गई है उनकी व्याख्या की गई थी। देखेंगे कहाँ की गई है, मूल अधिकारों के अध्याय में, राज्य के नीति निदेशक सिद्धांतों के अध्याय में, मूल अधिकारों, राज्य के नीति निदेशक सिद्धांतों एवं मौलिक कर्तव्य के अध्याय में या संविधान के पाठ में। तो आपका सी करेक्ट आंसर होगा। जो प्रस्तावना में जिन आदर्शों और जिन उद्देश्यों की बात की गई है, ठीक है, जैसे कि आपके जो सामाजिक, आर्थिक, राजनीतिक न्याय प्रस्तावना में किया गया है, वो आपको राज्य के नीति निदेशक तत्व के अंतर्गत अनुच्छेद 38 में वहां पर मिलता है। इसी तरीके से जो आपके स्वतंत्रता की बात की गई है, तो जब हम मूल अधिकार में जाएंगे तो मूल अधिकार में आपके 14 से लेकर 18 तक समानता, स्वतंत्रता आपका जो आर्टिकल 19 के अंतर्गत स्वतंत्रता की अब बात की गई है, ठीक है। और कर्तव्य, जब हम मूल कर्तव्य में जाएंगे तो हमारे जो है वहां पर जो प्रतिष्ठा अवसर की समानता है उसकी बात की गई। तो भारतीय संविधान के जो आदर्श हैं और जो उद्देश्य हैं, जैसे कि बंधुता क्या है, बंधुता आपके कर्तव्य में आएगा, बंधुता। तो मूल अधिकारों, राज्य के नीति निर्देशक सिद्धांतों और मौलिक कर्तव्य के अध्याय में किसकी बात की गई है, प्रस्तावना के आदर्शों और उद्देश्यों की वहां पर उपबंध, उनका उल्लेख मिलता है, ठीक है। आगे बढ़ेंगे, क्वेश्चन नंबर 80, संविधान में दिया गया है आमुख, संविधान में दिया गया आमुख न्यायालय में लागू नहीं होता, महत्वपूर्ण है और उसकी उपयोगिता है, शासन करने के उद्देश्य को उल्लिखित करता है, संविधान के कानूनी अर्थ निर्णय में सहायता करता है। तो चारों कथन आपके सही हैं। और यहाँ पर संविधान में दिया गया आमुख का मतलब यहाँ पर प्रस्तावना या उद्देशिका, कुछ भी कह सकते हैं। आमुख का मतलब यहाँ उद्देशिका से है, ठीक है। आमुख का मतलब किससे है, उद्देशिका से है। तो आंसर क्या हो जाएगा इसमें, सी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा, वन टू थ्री फोर। आगे बढ़ेंगे, नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 82, निम्नलिखित में से कौन सही है? सामाजिक समानता संविधान में प्रत्याभूत नहीं है, देश में सामाजिक समानता पहले से विद्यमान थी, सामाजिक समानता संविधान में प्रत्याभूत है। तो सी इसका करेक्ट आंसर होगा। जो हमारी सामाजिक समानता है ये हमारे संविधान में प्रत्याभूत प्रत्याभूत है। और हम सबसे पहले देखते हैं प्रस्तावना में ही हमारे सम, जो है सामाजिक न्याय, मतलब यहाँ पर बात की गई प्रस्तावना में ही उसके आदर्शों को वहां पर उपबंध किया गया है। तो यहाँ पर सामाजिक समानता संविधान में क्या है, प्रत्याभूत है।